लहसुन स्वास्थ्य के लिए बहुत गुणकारी है। लहसुन में एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल के गुण होते हैं, जो संक्रमण से दूर रखने में मदद करते हैं। लहसुन पोषक तत्वों से भरपूर है। लहसुन ब्लड शुगर का स्तर नियंत्रित करता है। हृदय की बीमारी और फेफड़ों से संबंधित अन्य समस्याओं में लहसुन काफी फायदेमंद है। लहसुन में पाया जाने वाला एलिसिन नामक रसायन एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीफंगल होता है। यह सर्दी जुकाम के संक्रमण को दूर करता है। इसके लिए छह से आठ लहसुन की कलियों को घी में भूनकर खाना चाहिए। वहीं दूसरा तरीका भाप है। पानी को गर्म कर उसमें विक्स को डालकर किसी कपड़े से सिर को ढककर भाप लेने से सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। अदरक के रस में शहद मिलाकर चाटने से भी जुकाम में आराम मिलता है। एक से दो अदरक के छोटे टुकड़े, दो काली मिर्च, चार लौंग और पाँच से सात तुलसी की ताज़ी पत्तियां पीसकर एक गिलास पानी में उबालें। जब यह उबलकर आधा गिलास रह जाए, तब इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर पिएं। अदरक के छोटे छोटे टुकड़ों को देसी घी में भूनकर दिन में तीन से चार बार पीसकर खाएं। इससे नाक से पानी बहने की समस्या से आराम।